Hello guys, welcome to my YouTube channel pharma know. आज मैं बात करूंगा O L F two point five tablet के बारे में। इस मेडी के मेडिसिन की मैं डिटेल में जानकारी बताऊंगा, इसके composition, price, uses, dose, side effect and contraindication के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो को जरूर लास्ट तक जरूर पूरा देखें। आधी अधूरी मेडिसिन की जानकारी हानिकारक हो सकती है, तो आपको बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेंगी ये वीडियो देख के, तो जरूर लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन पर क्लिक करें, मेरे नए वीडियोस की आपको जानकारी मिल जाएंगी। चलो शुरू करते हैं। इसका मेन कंपोजिशन होता है olanzapine 2.5 मिलीग्राम और एक एंटीसाइकोटिक मेडिसिन रहती है और ये अटिपिकल एंटीसाइकोटिक क्लास में आती है और इसकी मार्केटेड प्राइस है twenty five rupees for ten tablet और इसको मैन्युफैक्चर कर रही है साइकोइथिक्स फार्मास्यूटिकल कंपनी। चलो बात करते हैं इसके फायदे और यूजेस के बारे में। दोस्तों, एक एंटीसाइकोटिक मेडिसिन है, वो ब्रेन डिसऑर्डर में ज़्यादा तो इस्तेमाल की जाती है। तो इसका यूज होते यूज होता है schizophrenia. Schizophrenia एक आ, mental condition है, mental condition है जिसमें हेलुसिनेशन, भ्रम होता है। मीन्स अपनी ही वो पेशेंट अपनी ही दुनिया में रहता है, उसको ऐसा भूत गीत दिखाई देता है, तो इस कंडीशन को schizophrenia कहा जाता है। और second is bipolar disorder. Bipolar disorder means वो पेशेंट ज़्यादा खुश रहता है और ज़्यादा दुखी रहता है, उस कंडीशन में यूज की जाती है। मीन्स कुछ वक्त के लिए ज़्यादा खुश रहता है और कुछ वक्त के लिए ज़्यादा दुखी रहता है, तो इस कंडीशन में इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। Mental and mood condition, this medicine also combination with other medicine treat like depression. Depression के जो मेडिसिन रहती है इस उसके साथ भी इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते हैं। Also use in panic disorder, post traumatic stress disorder, insomnia, sleeping, जिसको स्लीपिंग प्रॉब्लम है उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में। इसका स्टार्टिंग डोज रहता है 2.5 मिलीग्राम, बट इसका डोज आप डॉक्टर से डिसाइड कर लो। डोज पेशेंट के कंडीशन के डिसाइड किया जाता है, पेशेंट के कंडीशन के द्वारा जी उसका वेट दिखा, वेट देखते हैं, एज देखते हैं, उसकी डिसीज कंडीशन देखते हैं, कितना उसका हार्मफुल हो रहा है, इस कंडीशन में उसका डोज दिखा डॉक्टर लिखते हैं। बट इसका नॉर्मल डोज रहता है एक tablet खाना खाने के बाद रात के समय।
बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। इसका साइड इफेक्ट है dry mouth, constipation, weight gain, difficulty with speaking, erectile dysfunction, seizure, high blood pressure. इसकी क-, इस टाइप के आपको साइड इफेक्ट दिखे तो जो तुरंत ये मेडिसिन बंद करें। बात करते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन बात, बारे में, किस कंडीशन में आप इसे मत नहीं ले सकते। आप नहीं ले सकते इसको हार्ट डिसीज में, लीवर डिसीज आपको प्रॉब्लम है तो आप इस मेडिसिन को अवॉइड करें। High, high blood pressure, low blood pressure, breast cancer, enlargement of prostate, इस कंडीशन में आप इसे मत लीजिए। दोस्तों ये मेडिसिन एक एंटीसाइकोटिक मेडिसिन है और ये हैबिट फॉर्मिंग रहती है, तो इस मेडिसिन के डॉक्टर के सलाह के बिना मत लीजिए। Thank you. आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.